Hey guys and welcome back to the channel. मेरा नाम है राजीव। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप आपका fuel pump का फ़िल्टर को क्लीन कर सकते हैं। तो आप कितना ही अच्छी क्वालिटी और कितना ही अच्छा रेप्यूटेड पेट्रोल पंप से ही क्यों ना पेट्रोल भर रहा हो, पर पेट्रोल में कुछ ना कुछ डर्टी पार्टिकल्स रहता ही है जो धीरे धीरे आपका fuel pump का फ़िल्टर जो है उसे क्लॉग्ड कर देगा। और फ़िल्टर अगर क्लॉग्ड हो जाएगा तो fuel pump जो है वो अपना नेचुरल फ्लो में फ्लो नहीं कर पाएगा और धीरे धीरे एक एक करके सभी चीज़ों में प्रॉब्लम आ जाएगा। पावर लॉस अगर आपके बाइक में हो रहा है तो इसके अंदर बहुत सारा चीज़ इंक्लूडेड हो सकता है, जैसे कि आपके इंजेक्टर में प्रॉब्लम हो सकता है, आपका वाल्व क्लियरेंस गलत हो सकता है, आपका एयर फिल्टर जो है वो क्लॉग्ड हो सकता है। तो ये सारे चीज़ अगर आपके बाइक में ठीक है पर फिर भी यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है, थोड़ा थोड़ा पावर लॉसेस हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि बाइक पहले जैसा रन नहीं हो रहा है, तो आप fuel pump का फ़िल्टर को क्लीन कर सकते हैं। ये वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा और अगर आपके पास थोड़ा बहुत नॉलेज भी है तो फिर भी ये वीडियो आप अगर एंड तक देखेंगे तो आप खुद ब खुद ये काम घर में कर सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो आपको करना है, यहाँ पर दोनों साइड से प्लास्टिक का जो सारे पार्ट्स है उसे निकाल लेना है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर दो दस एम एम का बोल्ट्स है, उसे निकालना है और दोनों दस एम एम का बोल्ट्स ये साइड पे आपको दिखेगा, दोनों साइड पे उसे आपको निकालना है। इसके बाद हमको fuel pump का जो इलेक्ट्रिकल कनेक्टर है उसे निकालना है। तो उसे निकालना काफ़ी आसान है, इसे बस आपको प्रेस करके नीचे पुल करना है और ये निकल आएगा। इसके बाद हम इसका जो होस पाइप है उसे निकालेंगे। तो इसके ऊपर आप देख रहे हैं ऐसा एक रेड कलर का क्लिप है, तो इसे आप एक फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर से निकाल सकते हैं। इसे निकालने के बाद ही आपका जो होस पाइप है जो इंजेक्टर में जाता है fuel pump से, वो आप fuel pump से अलग कर सकते हैं। इसके बाद टैंक के राइट साइड में आप देखेंगे कि यहाँ पर एक इवैप सिस्टम का पाइप दिखेगा जो इवापोरेटेड पेट्रोल को एब्जॉर्ब करता है, तो उसको भी हमें निकालना है। तो अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर जो पेट्रोल है उसे तो आपको निकाल ही लेना है, पर पूरा एम्प्टी नहीं करेंगे तो फिर भी चलेगा, क्योंकि इस पोजीशन में अगर हम टैंक को रखेंगे तो पेट्रोल जो है नीचे की तरफ चला जाएगा और पेट्रोल लॉस होने की चांसेस नहीं रहेगा। अभी चारों फोर एम एम का एलन बोल्ट जो है उसे आपको निकाल लेना है और उसी के साथ fuel pump जो है आपका निकल आएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक ब्लैक कलर का आपको फ्लोट दिखेगा, तो ये फ्लोट ही है जो सेंडर यूनिट से कनेक्टेड रहता है। अगर आपके बाइक में फ्यूल लेवल शो नहीं कर रहा है तो आपको ये असेंबली चेंज करना है। इसे सेंडर यूनिट कहते हैं। ये एक वोल्टेज डिवाइडर सर्किट है, एक फाइव वोल्ट का वोल्टेज को ये डिवाइड करता है और इसी के ज़रिए ये फ्यूल को मेज़र करता है। अभी डायरेक्टली चलते हैं fuel pump की तरफ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि चारों वायर्स कनेक्टेड है। दो लेफ्ट साइड के दो जो वायर्स है वो है आपका मोटर का, और राइट साइड का जो दोनों वायर्स है वो है सेंडर यूनिट का। अभी ये चारों वायर्स को आपको निकाल लेना है और निकालने के वक्त आप कभी भी वायर्स को पकड़ के पुल मत कीजिए। आप डायरेक्टली कनेक्टर्स को नेल्स के ज़रिए या फिर आप कोई फ्लैटेड स्क्रू ड्राइवर से इसे नीचे की तरफ पुल कर सकते हैं, पर वायर से अगर आप डायरेक्टली पुल करेंगे तो चांसेस आर देयर कि आपका जो कनेक्टर है वो वायर से डिटैच हो जाएगा।
अभी आप देख सकते हैं ये चारों क्लिप्स आपको दिखेगा। ये चारों क्लिप्स को एक एक करके आपको प्रेस करना है और एक फ्लैटेड स्क्रू ड्राइवर से यहाँ पर आपको ये गैप जो है इसे इंक्रीज करते रहना है, क्योंकि एक को पुश करके हम इसे निकाल नहीं पाएंगे, चारों को एक साथ पुश करना है। तो ये पार्ट थोड़ा सा ट्रिकी है, आप you are getting the point कि मैं क्या करना चाह रहा हूँ और आपको ही यही प्रोसेस फॉलो करना है। आपको एक हेल्पिंग हैंड ज़रूर चाहिए होगा क्योंकि अकेले आप ये काम नहीं कर पाएंगे। आ, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, टाइम कंज्यूमिंग है, पेशेंस रख के आपको करना है, क्योंकि अगर आप ये लीवर्स या फिर ये क्लिप्स ब्रेक कर देते हैं तो ये जो केस है ये कभी पहले जैसा फिटिंग नहीं होगा और प्रोबेबली आपको एक न्यू यहाँ पर fuel pump खरीदना होगा, क्योंकि ये अभी कभी पहले जैसा सील नहीं हो पाएगा। तो आपको पेशेंस रख के इसे खोलना है धीरे धीरे करके। हम भी पहली बार इसे खोल रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि ये कोई डिफ़िकल्ट काम तो नहीं है, पर थोड़ा बहुत पेशेंस आपको ज़रूर रखना है। तो ये काम हो जाने के बाद बाकी काम बहुत ही इजी है, बाकी जो स्टेप्स है काफ़ी इजी है। इसे खोल लेना है बस आपको धीरे धीरे करके। यहाँ पर कोई इलेक्ट्रिकल कनेक्टर्स वगैरह या फिर कोई आ, और कोई रेस्ट्रिक्शंस आपको नहीं मिलेगा, बाकी सारी चीज़ आसानी से निकल आएगा। बस आपको ओ रिंग्स का ध्यान रखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ओ रिंग है और अंदर में आप देख ही सकते हैं क्या सारे चीज़ जाके जमा हुआ है। सो सारे चीज़ हम क्लीन करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं fuel pump में अंदर भी आ, मैं यहाँ पर कॉटन का फैब्रिक देख सकता हूँ और ये देख के ही पता चल रहा है कि इसमें बहुत सारा डर्टी पार्टिकल्स है। और अभी हम देखेंगे कि यहाँ पर क्या कुछ निकलने वाला है। तो पंप ऐसे करके निकल आएगा। यहाँ पर एक ओ रिंग रहता है, उसे आपको ठीक से रखना है, इसे आपको गुम नहीं करना है। और यहाँ पर आपको एक फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर से ये फ़िल्टर को अलग कर लेना है, क्योंकि हम फ़िल्टर को ही क्लीन करेंगे, पंप को हम कुछ हाथ नहीं लगाएंगे, पंप को एक साइड पर रख देंगे और ये फ़िल्टर को अभी हम क्लीन करेंगे पेट्रोल से। तो यहाँ पर मैं एज ए जेट स्प्रेयर इसे यूज़ कर रहा हूँ। पेट्रोल भर लिया है मैं ये बॉटल में और इसके हेड में एक होल कर दिया है जिसके ज़रिए पेट्रोल से मैं इसे बैक वॉश कर सकता हूँ। तो ऐसी तरह हम बैक वॉश करते रहेंगे जितना टाइम तक ये धीरे धीरे इसके अंदर जो जो सारी चीज़ क्लॉग कर चुका है ये पेट्रोल फ़िल्टर को, उसे हम क्लीन करेंगे। तो डिपेंडिंग अपॉन your bike, आपके फ़िल्टर के कंडीशन अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि आपको कितना पेट्रोल लगेगा या फिर कितना टाइम लगेगा इसे क्लीन करने में। तो हमें अप्रॉक्सीमेटली twenty two twenty five minutes इसे लगा था क्लीन करने में। तो इसके बाद हम ऐसे कंटेनर ले रहे हैं, इंजन ऑयल के डब्बा को काट करके हमने बनाया है। इसके अंदर हम पेट्रोल डाल के फिर से वॉश करेंगे।
तो जितना हो सके इसे हमको क्लीन कर लेना है। तो जो सारे पार्टिकल्स इसमें निकल रहा था उसमें से थोड़ा बहुत सैंड पार्टिकल्स था, कुछ रस्ट मुझे नहीं मिला है अभी तक। डर्टी पार्टिकल्स जो है ब्लैक कलर में मिल रहा था, तो क्या चीज़ है मुझे ठीक से समझ में नहीं आ रहा है। तो हमारा फ़िल्टर अभी क्लीन हो चुका है। अभी इसे टेस्ट करने के लिए मैं आपको एक प्रोसेस बता रहा हूँ, तो ये आप फॉलो कर सकते हैं या फिर आप कुछ और स्टेप भी आपके हिसाब से बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं इसे बैक फ्लो करा रहा हूँ ताकि इसका जो अंदर में स्पॉन्ज है उसके अंदर पेट्रोल आ जाए, और इसके बाद हम यहाँ पर टैप करेंगे तो आप देख सकते हैं अगर इसमें कोई कचरा अंदर रहेगा तो ये ज़रूर बाहर आएगा ब्लैक कलर में, जैसे कि यहाँ पर निकल रहा था इतना देर तक। तो अभी कुछ भी नहीं निकल रहा है, तो इसका मतलब ये फ़िल्टर क्लीन हो चुका है। अभी आप शायद सोच रहे होंगे कि इसके अंदर जो ब्लैक कलर आपको दिख रहा है ये क्या है, तो इसे आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि इसके अंदर का जो फिल्टर मटेरियल है वो ही इटसेल्फ ब्लैक कलर का है। तो इसीलिए ये अगर पेट्रोल से एब्जॉर्ब हो जाएगा पेट्रोल तो ये आ, जो नेट है उसके साथ लग जाएगा और उसके बाद ये ब्लैक कलर शो होना शुरू हो जाएगा। तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस आपको इसके अंदर से जो सारे डर्टी पार्टिकल्स है उसे आपको अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। अभी हम रीअसेंबल करेंगे और अभी आप वीडियो को छोड़ के मत जाइए क्योंकि आखिर का जो स्टेप है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आपको अगर आप पहली बार इसे बाइक में लगाएंगे तो आपका बाइक का पंप शायद स्टार्ट नहीं होगा। तो आपको क्या करना है वही मैं बताने वाला हूँ आपको। तो देख सकते हैं ओ रिंग्स को आपको ध्यान में रखना है, एक ओ रिंग यहाँ पर जाएगा और एक ओ रिंग जो है हमारा आउटर जो कवर है उसके अंदर जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये दोनों ओ रिंग्स आपको ध्यान से रखना है, इसे गुम नहीं करना है। अगर आप गुम कर देंगे तो आ, ये पंप ठीक से फ्लो नहीं कर पाएगा, वैक्यूम लीक होगा और उसके ज़रिए पंप फ्लो नहीं कर पाएगा। तो आपको ठीक से लगाना है। पहले हम इसे इसके अंदर से वायर्स को पास करा देंगे, उसके बाद मोटर को अंदर डाल देंगे और इसे हमको बस प्रेस कर देना है ऐसे करके, और ये मोटर जो है आपके पोजीशन में बैठ जाएगा। और आप देख सकते हैं ये जो स्लॉट है यहाँ पर, ये दोनों चीज़ को आपको अलाइन कर लेना है क्योंकि इसके अंदर ही जो हमारा आउटर कवर है उसका ये वाला हिस्सा जाएगा, ठीक है। तो हम डाल देते हैं इसे, वायर्स को हमने निकाल लिया है, अभी हम कवर को लगा लेते हैं। सबको बस प्रेस कर देना है और चारों जो लीवर्स है वो अपने पोजीशन में, आप, अपने सॉकेट में लॉक हो जाएगा। और ये वायर्स को अभी हम लगा लेंगे। अगर आपको इलेक्ट्रिकल्स में उतना अच्छा नॉलेज नहीं है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप एक पिक्चर खींच के रखिए ताकि आखिर में आपको इसका कनेक्शन करने में आसानी हो। आ, पर मैं आपको बता देता हूँ, एकदम एक्सट्रीम एंड्स में दोनों आर्थिंग होगा, ग्राउंड होगा, और बीच वाले दो होगा पावर्स का। आ, बीच वाले में से भी राइट में होगा आपका जो सेंडर यूनिट है उसका, और लेफ्ट वाले में होगा फ्यूल पंप का मोटर का।
तो अभी लगाने के वक्त आपको ये वाले हिस्सा को थोड़ा सा ध्यान देना है, क्योंकि this is the best time to check this for any rusting. अगर रस्ट आ रहा है तो आ, आप इसे क्लीन कर सकते हैं विनीगर से या फिर कोई भी रस्ट रिमूवर सॉल्यूशन से, और उसके बाद आप इसे लगा सकते हैं। और ये जो रिटेनर प्लेट है इसका भी आप पोजीशन देख सकते हैं, ये एक ही डायरेक्शन से लगेगा।
टैंक को अब बाइक से कनेक्ट कर दिया है, कनेक्टर और ये पाइप जो है लगा दिया है। अभी जब फर्स्ट टाइम आप इसे ऑन करेंगे तो fuel pump का ऑन होने का जो साउंड है वो आपको शायद नहीं मिलेगा। कुछ ही बाइक में होगा, कुछ ही बाइक में नहीं मिलेगा, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। इसे दो चार बार ऑन और ऑफ़ करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कोई साउंड नहीं सुनाई दिया, इस टाइम आपको सुनाई दिया। ठीक है, अभी ये बाइक राइड करने के लिए तैयार है। तो चलिए स्टार्ट करके देखते हैं। ठीक है,
सो जैसे कि आपने देखा कि बहुत ही आसान था ये काम करना और आप घर में ही इसे कर सकते हैं। थोड़ा बहुत आपको नॉलेज करना है, रखना है, और आप अगर आपको कोई हेल्पिंग हैंड मिलता है, कोई फ्रेंड है आपका या फिर घर में कोई आपको हेल्प करने वाला है, क्योंकि जो जब हम जो fuel pump को खोल रहे थे उस टाइम आपको शायद किसी का हेल्प लगे, क्योंकि स्क्रू ड्राइवर दोनों आपने देखा कि कैसे हम इसे खोला। एक, एक अकेले हाथों में अगर आप करना चाहेंगे तो शायद वो जो छोटे-छोटे लीवर्स हैं वो ब्रेक हो सकते हैं। तो that's it for the video. अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर करेगा, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और मैं आपसे मिलूंगा ऐसे किसी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल टॉपिक के साथ नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए take care and thanks for watching.